आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि रिंग एप्लीकेशन का दोस्तों आप अगर यूज़ कर रहे हैं ट्रांजैक्शन करने के लिए तो यहां पर दोस्तों देख सकते हैं क्यूआर कोड का जो ऑप्शन है वो इनेबल नहीं आ रहा है, ठीक है। ध्यान से देखिएगा, अच्छे तरीके से समझिएगा मामला क्या है, पूरा विस्तार से मैं आपको समझाऊंगा, क्योंकि दोस्तों मैं यूट्यूब पर देख रहा हूँ काफ़ी लोग वीडियोस बना रहे हैं, लेकिन कोई वीडियो दोस्तों मुझे किसी काम का नहीं लगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों ऐसा नहीं है कि हमारा लिमिट अभी ख़त्म हो चुका है, लिमिट जो है पूरा पूरी यहाँ पर बचा हुआ है, अवेलेबल लिमिट जो है मुझे यहाँ पर एक अकाउंट के ऊपर मुझे ग्यारह हज़ार रुपये का लिमिट मिला हुआ है, एक अकाउंट के अंदर मुझे दो हज़ार आठ सौ रुपये का लिमिट मिला हुआ है। जबकि दोस्तों इस जैसे हम क्यूआर कोड में यहाँ पर हम क्लिक कर रहे हैं तो यहाँ पर दोस्तों क्यूआर कोड में जैसे हम क्लिक कर रहे हैं तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं लिमिट इज, यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर फर्जिन इस तरीके का लिख के आ रहा है, add your address to requirement limit, यानी कि यहाँ पर मुझे कुछ एड्रेस के लिए यहाँ पर वेरीफाई करने के लिए बोला जा रहा है। ध्यान से देखिएगा दोस्तों, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है। और मैं आज की इस वीडियो में अगर आपको ट्रांजैक्शन में कोई प्रॉब्लम आ रही है रिंग ऐप से, अगर आपको क्यूआर कोड का प्रॉब्लम आ रहा है, किसी प्रकार का कोई झंझट आ रहा है, तो ये वीडियो दोस्तों आपको पूरा देखना बेहद ही ज़रूरी होने वाला है। चलिए शुरू करते हैं और आपको डिटेल में दिखाते हैं कि किस तरीके से आखिर आपको पैसा निकालना है रिंग एप्लीकेशन का यूज़ करके। वीडियो को कर देना है प्यारा सा लाइक और चैनल को हमारे लाल वाले बटन को दबा के कर देना है सब्सक्राइब दोस्तों, क्योंकि आप सभी को पता हो यहाँ पर आपको इसी तरीके का इन्फॉर्मेशन वीडियो हमारे चैनल पर मिलती है दोस्तों, और आगे भी भविष्य में मैं आपको इसी तरीके का इन्फॉर्मेशन वीडियो आप सभी के लिए लेके आता रहूँगा। आपको मैंने एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ दोस्तों, आप लोग से अनुरोध है कि आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन होकर के दोस्तों फैमिली मेम्बर में जुड़ जाइए। उससे आपको बेनिफिट ये होने वाला है कि नया नया लोन एप्लीकेशन के बारे में मैं वीडियो जो वीडियो डालता हूं दोस्तों, सबसे पहले वहीं पर मैं नोटिफिकेशन देता हूं टेलीग्राम पे ही। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि जाइए वहां पर ज़रूर आप लोग कनेक्ट हो जाइए, ताकि आप सभी को दोस्तों लोन से रिगार्डिंग आप जितना भी दोस्तों आपको जो यहाँ पर हो सके वो आपको नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो चलिए इसको हम कैसे सही करेंगे, चलिए आपको डिटेल में दिखाते हैं, बिल्कुल भी समय आपका बर्बाद नहीं करेंगे। रिंग एप्लीकेशन को दोस्तों कट कर देना है और कट करने के बाद आपको प्ले स्टोर ओपन करना है। ध्यान से देखिएगा और जो मैं आपको बता रहा हूँ उसी स्टेप्स को आपको फॉलो करना है। यहाँ पर आपको रिंग ऐप लिख करके आपको सर्च कर देना है। रिंग एप्लीकेशन के अंदर दोस्तों फिलहाल में ही एक अपडेट आया हुआ है, तो यहाँ पर आपको सबसे पहले अपडेट कर लेना है। अपडेट आप कर लोगे दोस्तों तो यहाँ पर जो प्रॉब्लम आपको देखने को मिल रहा है वो प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं रिंग एप्लीकेशन का जैसे हम यहाँ पर आ, आ, हमने यहाँ पर दोस्तों पहले से अपडेट करके रखा हुआ है, तो यहाँ पर दोस्तों अपडेट करने के बाद यहाँ पर जस्ट हम ओपन में क्लिक करेंगे और यहाँ पर दोस्तों ओपन में क्लिक करने के बाद जस्ट यहाँ पर आपको क्या करना है, क्यूआर कोड वाले ऑप्शंस पे आपको टाइप करना है। ध्यान से देखिएगा, कोई भी प्रॉब्लम हो, ट्रांजैक्शन फेल्ड हो जा फाइल्ड हो जा रहा हो, या आपको दोस्तों आपको पैसा ट्रांसफ़र करना है, जो भी आपको करना है ध्यान से देखिएगा और इसी स्टेप्स को आपको फॉलो करना है, इसी मेथड को। जस्ट आपको क्यूआर में क्लिक करना है और यहाँ पर दोस्तों आपको ऐड एड्रेस वाला ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। आपके सामने दोस्तों ऐसा पॉपअप निकल के आएगा सबसे फर्स्ट में, तो देख सकते हैं यहाँ पर ये इन्फॉर्मेशन जो है आपको यहाँ पर निकल कर आ रहा है। यहाँ पर मैं एक स्क्रीनशॉट इसे ले लेता हूँ, मुझे यहाँ पर ये बेहद ही काम मुझे आने वाला है। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने एक स्क्रीनशॉट इसका ले लिया है और यहाँ पर दोस्तों आपके सामने एक ऑप्शन यहाँ पर मुझे निकल करके आ जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है कि आप अपने एड्रेस को दोस्तों वेरीफाई करें, तो उसके लिए आपको यहाँ पर क्या करना होगा, ऐड एड्रेस वाले ऑप्शन पे आपको टाइप करना है, ठीक है। इस वाले ऑप्शन पे जहाँ पर मैं ये तीर वाला निशान लगा रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा, जो भी प्रॉब्लम हो आपको ट्रांजेक्शन में, इसमें आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपसे पूछा, दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर आपसे एड्रेस पूछा जा रहा है, रोड यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं रोड प्लॉट नेम यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है। आपका दोस्तों एड्रेस आपसे पूछा जा रहा है, एड्रेस टू में आपको वही डालना है, लैंडमार्क आपको डाल देना है दोस्तों, पिन कोड आपको डाल देना है। अब ये सारा चीज़ आपको मिलेगा कहाँ से, आप कहाँ से फिलअप करोगे, सबसे बड़ी परेशानी तो यहाँ पर ये हो जा रही है लोगों को। तो दोस्तों आपको मैं बता दूं कि आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है, आपको अपना आधार कार्ड को निकालना है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर मुझे प्लॉट नेम यहाँ पर पूछा जा रहा है, तो यहाँ पर हम चलिए डाल देते हैं। और यहाँ पर दोस्तों हम डाल करके यहाँ पर दोस्तों एड्रेस हम डाल देते हैं। एड्रेस वन में दोस्तों जो आधार कार्ड में जैसा एड्रेस लिखा हुआ है आपके बैक साइड में लिखा होगा, उसको यहाँ पर सेम टू सेम डाल देना है। पीछे दोस्तों सेम आपको वही डाल देना है। लैंडमार्क में दोस्तों आपके अगल बगल, घर के अगल बगल में कौन सा स्कूल है, गुरुद्वारा है, मंदिर कौन सा है, मस्जिद कौन सा है, वो आपको यहाँ पर लिख देना है, ठीक है, ध्यान से देखिएगा। और यहाँ पर दोस्तों आपको पिन कोड लिख देना है। पिन कोड भी दोस्तों आपको अपना आधार कार्ड पर देखने को मिल जाता है। तो ये सारा चीज़ आपको अच्छे तरीके से इन्फॉर्मेशन को फिलअप करना है। या अगर आपको ये सब नहीं मांग रहा है दोस्तों, अगर आपसे ये प्रॉब्लम नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है, चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो चलिए इसको मैं सारा चीज़ पहले अच्छे तरीके से फिलअप कर लेता हूँ। सबमिट बटन में क्लिक करने के बाद दोस्तों ऐड सक्सेसफुली दोस्तों हमारे पास इस तरीके का एक इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपके सामने देखने को आपको मिल गया। फाइनली दोस्तों क्यूआर कोड जो है हमारे सामने यहाँ पर इनेबल हो चुका है। अगर आपका क्यूआर कोड पहले से इनेबल नहीं हो रहा था, अब यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर मुझे जो क्यूआर कोड है यहाँ पर इनेबल हो चुका है। अब यहाँ पर दोस्तों हम किसी को भी पेमेंट करेंगे तो वो पेमेंट जो हमारा है जो फेल्ड नहीं होगा, किसी प्रकार का दोस्तों पेमेंट में हमें प्रॉब्लम नहीं होगा। जैसे कि यहाँ पर मैं चलिए आपको एक क्यूआर कोड मैं अपना निकाल लेता हूँ एक दूसरे मोबाइल का, और मैं आपको यहाँ पर क्यूआर कोड स्कैन करके दिखा देता हूँ। ध्यान से देखिएगा दोस्तों, सारा चीज़ आपको प्रूफ के साथ दिखा रहा हूँ। अगर इसके बावजूद भी अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है, किसी प्रकार का कोई प्रॉब्लम्स आ रही है, आप हमें नीचे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पर जो हमारा क्यूआर कोड जो है यहाँ पर हमने यहाँ पर निकाल लिया। जस्ट यहाँ पर स्कैन में क्लिक करेंगे और यहाँ पर दोस्तों स्कैन में क्लिक करने के बाद सबसे पहला चीज़ आपको यहाँ पर दोस्तों क्या बोला जाएगा, आपको दोस्तों आपका जो मोबाइल नंबर है उस पर एक ऑटोमेटिक दोस्तों ओटीपी सेंड कर दिया जाएगा। ओटीपी दोस्तों आपको क्या करना है, इस पर डालना है और आपको एक यहाँ पर यूपीआई पिन आपको सेट कर लेना है। दोबारा में दोस्तों आपको यूपीआई पिन फिर से कंफर्म करके सेट कर लेना है। याद रखना यहाँ पर आपको जो सेकंड्स है दोस्तों ये आपको चलता रहेगा। तो चलिए मैं सारा चीज़ फिलअप कर देता हूँ अच्छी तरीके से। फाइनली दोस्तों हमने यहाँ पर डाल दिया है और कंटिन्यू बटन में क्लिक करेंगे। याद रखना है ओटीपी आपको अच्छे से डालना है, नहीं तो आपका ये वेरीफाई नहीं होगा। कंग्रेचुलेसन दोस्तों आपके सामने इस तरीके का निकल के आ चुका है। अब यहाँ पर आपको अपना क्यूआर कोड को स्कैन करना है। हमने दोस्तों स्कैन कर दिया है। स्कैन करने के बाद जो भी अमाउंट डालना है, जैसे यहाँ पर मैं एक रुपये डाल देता हूँ। डालने के बाद दोस्तों इसे अलाउ करेंगे। अलाउ करने के बाद ओके में क्लिक करेंगे और यहाँ पर दोस्तों ओके में क्लिक करने के बाद सारा चीज़ परमिशन दे देंगे। फाइनली दोस्तों पेमेंट जो है सक्सेसफुली चला जाएगा। तो इस तरीके से उसी पिन को आपको डालना है जो पिन अभी आपने बनाया था ट्रांजैक्शन पिन, ठीक है। तो यहाँ पर चलिए मैं पिन डाल देता हूँ। पिन डालने के बाद दोस्तों देख सकते हैं वेरीफाई ये सक्सेसफुली हो चुका है। पेमेंट दोस्तों यहाँ पर आपको देख सकते हैं इस तरीके का मुझे फाइलेड हो गया। तो यहाँ पर दोस्तों फाइलेड हो गया प्रॉब्लम। तो ये प्रॉब्लम तो दोस्तों हमारा सॉल्व नहीं हुआ और ये जो प्रॉब्लम जो है हमारा इशू जो है ये नहीं निकला। तो सबसे बड़ी बात है दोस्तों कि इतना करने के बाद जो हमारा पेमेंट है वो फेल्ड नहीं होना चाहिए था, जबकि दोस्तों पेमेंट यहाँ पर जो भी प्रॉब्लम था मैंने इसको सारा अच्छे तरीके से फिलअप किया। तो अब आपको यहाँ पर क्या करना है, तो आपको दोबारा से दोस्तों आपको क्यूआर कोड वाले ऑप्शन पे आना है और आने के बाद दोस्तों जस्ट आपको फिर से स्कैन बटन में क्लिक करना है। ध्यान से देखिएगा दोस्तों, सारा चीज़ मैं आपको जिस हिसाब से बता रहा हूँ बिल्कुल नया तरीका मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों जो फेल्ड हो चुका है, चलिए अब मैं क्या करूँगा, एक दूसरे क्यूआर कोड में स्कैन करूँगा। इसके लिए हम जस्ट यहाँ पर स्कैन में क्लिक करेंगे और यहाँ पर दोस्तों हमने फ़ोन पे का क्यूआर कोड निकाल लिया है। फिर से दोस्तों हम यहाँ पर एक रुपये डाल देते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों फिर मैं क्या करूँगा, एक रुपये में डाल करके मैं फिर यहाँ पर ट्रांजेक्शन में क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद दोस्तों जो यहाँ पर जो अब आपका जो ट्रांजैक्शन है यहाँ पर आपका फेल्ड नहीं होना चाहिए, क्योंकि दोस्तों आप उसी पिन को हम यहाँ पर चलिए डाल देते हैं। हमने जो यहाँ पर ट्रांजैक्शन पिन जो जो आपने पिन अभी बनाया हुआ था, इसके बावजूद भी अगर आपका फेल्ड हो जाता है दोस्तों तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि आपका प्रॉब्लम क्या है। आपका दोस्तों ये बैंक अकाउंट में प्रॉब्लम है, क्यूआर कोड में प्रॉब्लम है। आपको दोस्तों मैं बता दूं जिसे जिस क्यूआर कोड का मैं यूज़ कर रहा हूं उसका दोस्तों बैंक अकाउंट फिलहाल अभी बंद आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको अच्छे से जो क्यूआर कोड जिसमें पैसा लेन देन हो रहा है उसका क्यूआर कोड स्कैन करना है, पेमेंट आपका चला जाएगा। वीडियो अच्छा लगा दोस्तों तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब।